जिस एग्जाम पर बवाल मचा हुआ है, जिस पेपर लीक ने देश को हिला के रख दिया है, क्या यह NEET CLEAN है? यह बड़ा सवाल है। आखिर इस एग्जाम के पेपर जो लीक हुए हैं वो एग्जाम रद्द क्यों नहीं हो रहा? सवाल बार बार उठाया जा रहा है। और अब इसमें नए नए जो खुलासे हैं वो हो रहे हैं। कहा जा रहा है कि नीट परीक्षा का जो पेपर है वो हजारीबाग में भी लीक हुआ था और वहीं से पूरा जो तार है वो निकल के सामने आ रहा है। बिहार पुलिस की जांच टीम ने शनिवार को अपनी जांच रिपोर्ट सभी वैज्ञानिक साक्ष्य नई दिल्ली में शिक्षा मंत्रालय को सौंप दी है। जो जानकारी उससे निकल के सामने आ रहा है, सूत्रों के मुताबिक से वो बताया जा रहा है कि NEET UG की परीक्षा शुरू होने के पहले ही हजारीबाग के ओसीएस स्कूल में पेपर लीक हो गया था। दरअसल जिस बुकलेट नंबर का पेपर पटना में माफियाओं के व्हाट्सएप पर आया था, वो बुकलेट इसी विद्यालय को मिला था। बुकलेट जिस बक्से में स्कूल पहुंचा था उससे भी छेड़छाड़ की गई थी। जांच एजेंसियां पता लगा रही हैं कि प्रश्न पत्र वेयर हाउस में बैंक आने के दौरान या बैंक से परीक्षा केंद्र पहुंचने के बीच उड़ाया गया था या कहीं अन्य जगह पर। फिलहाल 8 जुलाई को इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। लेकिन सवाल यही है कि झारखंड से छह और महाराष्ट्र से दो लोगों की गिरफ्तारी और बिहार से आधा दर्जन लोगों की गिरफ्तारी के बावजूद भी नीट परीक्षा पर सवाल क्यों उठ रहा है? नीट प्रश्न पत्र को लेकर लगातार सोशल मीडिया पर इस परीक्षा को रद्द करने की मांग की जा रही है। नीट प्रश्न पत्र लीक मामले पर कार्रवाई तो शुरू हो चुकी है, डीजी बदले गए हैं, लेकिन मूल गुनाह करने वाले वो गुनाहगार और गुनाह होने के बाद लाखों बच्चों का क्या हो, अब ये सवाल है। जिस तरीके से कहा जा रहा है कि बिहार पुलिस की जांच टीम में जो नए सुराग जो जुटाने में पुलिस दिन रात जुटी हुई है और जो नए नए सुराग निकल के सामने आ रहे हैं, इनमें अब तक तेरह लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और अब इन सभी लोगों के नार्को टेस्ट कराने की बात कही जा रही है, जिससे सच निकलकर सामने आएगा कि आखिर ये पेपर लीक करने में और कौन-कौन से लोग शामिल और कैसे इस तरीके के जो षड्यंत्र है वो रचे गए। आपको बता दें कि इधर शिक्षा विभाग ने जांच के लिए जो टीम कमेटी बनाई है, सात लोगों की कमेटी बना दी, जिसमें इसरो के पूर्व चीफ समेत समेत कई बड़े लोग हैं। ये अलग से वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाते हुए इस पूरे मामले की जांच करेंगे और सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को लेकर पहले से ही जो है वो सुनवाई चल रही है। नीट फर्जीवाड़े की जांच सीबीआई और ईडी से कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट में शनिवार को एक याचिका भी दायर की गई थी। इसे अब दस परीक्षार्थियों ने दाखिल किया है। आपको बता दें कि अब तक कोर्ट में इस परीक्षा को लेकर तकरीबन पचास छियालीस से ज्यादा याचिकाएं पड़ चुकी हैं और उसकी संख्या लगातार बढ़ रही है।
तो ये मुसीबत खड़ा है। नीट की एक परीक्षा जो नीट निष्पक्ष नहीं रह पाया, नीट की परीक्षा कितनी CLEAN है इस पर सवाल अभी भी उठ रहा है, क्योंकि ये परीक्षा रद्द अब तक नहीं हुई है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.